नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Cricbrain यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे मुंबई इंडियंस और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच जो नेक्स्ट आईपीएल का मैच खेला जाएगा उसके बारे में। dream11 की टीम भी देखेंगे और हर एक डिफरेंट सेक्शन कवर करने वाले हैं, किस सेक्शन से कितने प्लेयर्स हमें ट्राई करना चाहिए, कैप्टन वाइस कैप्टन की सेफ और डिफरेंट चॉइसेस कौन सी है, साथ ही साथ कौन सा बड़ा प्लेयर आज फ्लॉप हो सकता है, सब कुछ हम डिस्कस करेंगे एक ही वीडियो में। तो आप वीडियो को स्किप मत करना। अगर आपको कुछ सीखने को मिलता है, कुछ अच्छा लगता है तो वीडियो पे लाइक करके आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी अगर आप टेलीग्राम पे कनेक्ट नहीं हुए तो टेलीग्राम पे आ जाना, जो फाइनल टीम रहेगी अपडेट के साथ वो मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर करूंगा। और क्या फ़ायदा है भाई टेलीग्राम का, टेलीग्राम पे यार कुछ वुमेन मैचेस चल रहे हैं, जैसे इंडिया और बांग्लादेश वुमेन वाला भी रिसेंटली सीरीज स्टार्ट हुई है। इसके अलावा पाकिस्तान वुमेन और वेस्ट इंडीज़ वुमेन की सीरीज भी चल रही है। तो उसकी जो टीम रहती है, अगर मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो आपको डायरेक्ट टेलीग्राम पे भी मैं टीम प्रोवाइड कर देता हूँ। तो अगर आप टेलीग्राम पे कनेक्ट नहीं हुए तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों से आप काफ़ी आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। चलिए बाकी शुरुआत करेंगे पिच रिपोर्ट के साथ। तो इकाना क्रिकेट स्टेडियम में ये मैच खेला जाएगा जो कि लखनऊ में है। यहाँ की पिच बैटिंग के लिए बढ़िया है यार, पिछले मैचेस के अंदर बैटिंग अच्छी हुई है, साथ ही साथ स्पिनर्स और सीमर्स दोनों को इक्वल असिस्टेंस है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ सीमर्स ने विकेट्स निकाले या सिर्फ स्पिनर्स ने विकेट्स निकाले। थोड़ा सा न्यूट्रल तरह की आप पिच समझ सकते हैं कि बैट्समैन को भी हेल्प है और साथ ही साथ सीमर्स और स्पिनर्स दोनों थोड़े थोड़े विकेट्स ले जा सकते हैं। एवरेज फर्स्ट स्कोर 166 है। लास्ट ईयर तो इस पिच के ऊपर बहुत कम रन बनते थे, लेकिन इस साल बढ़िया स्कोर देखने को मिल रहा है और लास्ट मैच जो लखनऊ ने खेला उसमें भी लगभग 200 बना दिए। तो जो भी टीम फर्स्ट बैट कर रही है 180 से 210 के बीच वो जा सकती है। 210 तक मुझे लग रहा है दोनों ही टीम स्कोर कर सकती है, 200 के आसपास स्कोर बन जाएगा। लास्ट मैच भी आप देखो लखनऊ ने 196 बनाए और आरआर ने बहुत आसानी से चेस किया, बहुत ही आसानी से 6 विकेट पेसर्स निकाले, 2 विकेट स्पिनर। उसके पहले 176 चेन्नई ने बनाए थे और लखनऊ ने आसानी से चेस किया था, 5 विकेट पेसर्स 3 विकेट स्पिनर। उसके पहले लखनऊ ने 167 बनाए थे तो डीसी ने उसे आसानी से चेस किया था, 6 विकेट पेसर्स 5 विकेट स्पिनर। तीनों मैचेस अगर आप देखेंगे तो जो भी टीम फर्स्ट बैट कर रही है 170 से 190 और लगभग 200 के आसपास रन बना रही है। बाकी चेजिंग थोड़ी आसान हो रही है, तो एक बार फिर से जो भी टीम टॉस जीतेगी थोड़ा चेजिंग का डिसीजन लेगी। और विकेट सेक्शन में अगर आप देखें तो स्पिनर्स और पेसर्स दोनों ने विकेट्स निकाले हैं। लास्ट मैच जो दोनों ही टीम के बीच खेला गया था, इस साल तो कोई मैच नहीं हुआ है, लास्ट ईयर का ये मैच है। उस मैच में मुंबई ने लखनऊ को बुरी तरीके से हराया था भाई, 81 रन से मुंबई ने मैच जीता हुआ था। बाकी यहाँ पे देख लो सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा ने बढ़िया पारियां खेली थी, आकाश मधवाल का वो मैच था, 5 विकेट्स इन्होंने निकाले थे। यहाँ से अवीन उलक ने 4 विकेट्स निकाले हुए थे, मार्कस स्टोइनिस ने 40 रन किए, मेयर्स ने 18 रन, यश ठाकुर ने 3 विकेट्स निकाले हुए थे। चलिए आज के मैच पे फोकस करते हैं और लखनऊ की पॉसिबल 11 के साथ शुरुआत करते हैं। तो कुछ इस तरीके की रहेगी, बहुत ज़्यादा चेंजेस लखनऊ भी नहीं करना चाहेगी। अच्छी टीम है, बैलेंस टीम है, टेबल में टॉप पे तो नहीं लेकिन टॉप 4 में ज़रूर बनी हुई है, तो मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा चेंजेस टीम करना नहीं चाहेगी। चलिए शुरुआत करें यहाँ पे क्विंटन डिकॉक के साथ। 31 का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म आप देखो धोखे वाला है, बहुत ज़्यादा धोखा देता भाई ये प्लेयर। लास्ट मैच में भी बहुत सारे लोगों ने ट्राई किया, हमने सेवन प्लस फोर में नहीं रखा था, हम चार विकेट कीपर के साथ गए थे, जिसमें से बटलर को हमने रखा था, राहुल को हमने रखा था, पूरन को हमने रखा था और संजू सैमसन को रखा था। डिकॉक को ड्रॉप किया, लास्ट मैच में भी फेल हो गए क्योंकि बोल्ट सामने थे। आज के मैच में बुमराह सामने है तो यार चांसेस तो थोड़े से कम है, लेकिन पिछले दो मैचेस ख़राब रहे हैं बुरी तरीके से, तो उस वजह से थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि कुछ पॉइंट्स तो ले ही जाएंगे। तो टीम में मैं रख रहा हूँ कैप्टन वाइस कैप्टन गलती से भी नहीं करना है आज के मैच में भी। के एल राहुल 46 का एवरेज, लगातार रन से मैं लगातार रन से, ये देख लो आप पिछले पाँच से छः मैचेस में फेल तो बिल्कुल नहीं हुए, एक मैच में सोलह रन पे जरूर आउट हुए थे। आज के मैच में फिर से मैं बढ़िया उम्मीद कर रहा हूँ कि फिर से अच्छा स्कोर करके दे देंगे, तो फिर बिल्कुल मेरी टीम में है और कैप्टन का सबसे बेहतर विकल्प है, कैप्टन आप फिर से रख सकते हो। स्टोइनिस अट्ठाईस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ठीक है, रिसेंट फॉर्म बाकी उतना बेहतर नहीं है। लास्ट मैच में मोस्टली लोगों के कैप्टन थे, हमने राहुल को कैप्टन किया था और लास्ट मैच में इन्होंने धोखा दे दिया, जीरो रन पे आउट हो गए। आज के मैच में थोड़ा बहुत कुछ बैटिंग से कर सकते हैं, बॉलिंग से यार बॉलिंग से लक चल रहा है, बॉलिंग से इनको डेफिनेटली एक आध विकेट मिल जाता है अगर दो ओवर्स के आसपास डाल रहे हैं तो मेरे पास है। और कैप्टन वाइस कैप्टन तो मैं नहीं रख रहा हूँ। दीपक हुड्डा लास्ट मैच में पचास रन मार के आ रहे हैं, तो सिलेक्शन परसेंटेज थोड़ा सा ऊपर है। रिसेंट फॉर्म थोड़ा ख़राब चल रहा है इसलिए मैं नहीं जा रहा हूँ। निकोलस पूरन के साथ मैं जाऊँगा, फर्स्ट बॉल आए चाहे सेकंड बॉल आए, दोनों कंडीशन में काम आ सकते हैं क्योंकि मुंबई के पास बॉलिंग अच्छी है भाई। मुंबई उन पिचेस के ऊपर खेल रही है जहाँ पे बॉलर्स के लिए बिल्कुल भी कुछ नहीं है, इन इसलिए उनकी बहुत ज़्यादा पिटाई हुई है। लखनऊ की पिच अगर हम देखें बैटिंग फ्रेंडली ज़रूर है, लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ ढाई सौ वाली पिच है ढाई सौ आसानी से बन जाए। यहाँ पे थोड़ा तो बॉलर्स के लिए है भाई कि आप एक सौ अस्सी एक सौ नब्बे तक पहुँचा सकते हैं, तो वहाँ पे कुछ ना कुछ विकेट्स जरूर गिरेंगे, चाहे चेसिंग आए चाहे फर्स्ट बैट आए, पूरन फिर से आपके काम आएंगे। आयुष बडोनी नहीं है टीम के अंदर। कृणाल पांड्या बाईस का एवरेज है, पिछहत्तर विकेट्स निकाले हैं, रिसेंट फॉर्म ठीक है यार, रिसेंट फॉर्म कृणाल पांड्या का भी थोड़ा ऊपर नीचे चलता रहता है, कभी कभार अच्छा कर देते हैं कभी ख़राब करते हैं। आज के मैच में मैं थोड़ी सी ठीक उम्मीद कर रहा हूँ, खासकर फर्स्ट बॉल के अंदर, क्योंकि वहाँ बॉलिंग से चार ओवर से तो एक आध दो विकेट चटका सकते हैं। सेकंड बॉलिंग उतने काम के नहीं है क्योंकि पता चला भाई लखनऊ ने एक बार फिर से एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी बनाया या एक सौ नब्बे बनाया और मुंबई ने आसानी से एक दो विकेट गिरा के चेस कर लिया, तो वहाँ फिर ज़्यादा काम के नहीं रहेंगे। फर्स्ट बॉल में अच्छे रहेंगे तो सोचे जा सकते हैं, क्योंकि अपनी एक्स टीम के अगेंस्ट खेल रहे हैं, मुंबई से पहले खेलते थे, मतलब लखनऊ के पहले मुंबई इंडियंस के लिए खेलते थे, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा परफॉर्म कर सकते हैं। यश ठाकुर का फॉर्म चल रहा है ठीक ठाक, एक आध विकेट एक बार फिर से हो सकता है, मैं फिलहाल अपनी टीम के अंदर नहीं रख रहा हूँ। रवि बिश्नोई रखना है तो रख लो यार, लेकिन इनके साथ बहुत ज़्यादा मजाक होता है, कभी एक ओवर मिला, कभी दो मिले, कभी चार मिल गए। लास्ट मैच में काफ़ी सारे लोगों ने रखा और सिर्फ एक या दो ओवर से इन्हें मिले हुए थे। मोहसिन खान फर्स्ट बॉल के अंदर बढ़िया चॉइस होंगे क्योंकि टीम डेथ के लिए देखती है और डेथ में कहीं ना कहीं विकेट चटका सकता है। लास्ट मैच में सेकंड बॉलिंग थी, हमने ड्रॉप किया, पिटाई हो गई। नेक्स्ट बात करें मैट हेनरी, फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा भाई। बाकी यार फर्स्ट बॉल आए चाहे सेकंड बॉल आए, टीम डेथ में भी नहीं करा रही है कि हम ट्राई करें, और मुंबई के ओपनर्स आप देख ही रहे हैं बढ़िया फॉर्म से गुजर रहे हैं, तो मुझे चांसेस थोड़े कम लग रहे हैं, इसलिए मैं मैट हेनरी के साथ फिर से नहीं जा रहा हूँ। अमित मिश्रा नहीं रखना टीम के अंदर, एक आध विकेट हो सकता है अगर मिल गया तो। चलिए मुंबई की पॉसिबल इलेवन देखें तो कुछ इस तरीके की है, ज़्यादा चेंजेस की उम्मीद यहाँ से भी नहीं है। अब हालांकि टीम लगातार मैचेस हारते पे हारते जा रही है, पिछले दो के दो मैचेस हार गए तो हो सकता है फोर्सफुली कोई एक आध चेंज कर ले, बाकी करना नहीं चाहिए। अब शुरुआत यहाँ पे हम करें रोहित शर्मा के साथ तो उनतीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म आप देखो बढ़िया कर रहे थे लगातार, लेकिन पिछले दो के दो मैचेस खराब हैं और आज के मैच में फिर से चांसेस बन रहे हैं कि बढ़िया करते हुए नजर आए। बैटिंग के लिए ठीक ठाक टफ सरफेस है और लखनऊ के पास भी कुछ ऐसे बहुत स्ट्राइक बॉलर नहीं है कि जो शुरुआत का विकेट बहुत जल्दी चटका लें। लास्ट मैच भी आप देखो जायसवाल और बटलर अच्छा खेल रहे थे, उसके बाद थोड़े टाइम बाद जायसवाल आउट हो गए। मतलब कुल मिला के बॉलिंग बिल्कुल भी अच्छी की नहीं है, सिर्फ दो विकेट गिरे थे, एक सौ नब्बे के ऊपर का स्कोर आपने आसानी से चेस करा दिया। इसका मतलब रोहित शर्मा का बल्ला आसानी से चल सकता है। ईशान किशन के साथ भी मैं जा रहा हूँ यार, ठीक प्लेयर है, बाकी पिछले दो तीन मैचेस डाउन जरूर रहे, विकेट कीपिंग से भी कुछ पॉइंट्स देंगे और बैटिंग से भी चांसेस बन रहे हैं, तो मैं तो रख रहा हूँ। सूर्य कुमार यादव इकतीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ऊपर नीचे जरूर हुआ है, आज के मैच में फिर से वापसी हो सकती है, फिर से मेरी टीम के अंदर है। इनफैक्ट कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, वाइस कैप्टन कर सकते हो फर्स्ट बैट के अंदर। तिलक वर्मा इकतालीस का एवरेज, लगातार अच्छा भाई, लगातार अच्छा। मुंबई के लिए अगर बैटिंग से किसी ने लगातार रन्स बनाए तो एक तो रोहित शर्मा है जिनके दो मैच सिर्फ खराब हुए पिछले वाले, उसके अलावा तिलक वर्मा ने भी लगातार रन्स बनाए। चाहे आप इस साल की बात करो चाहे लास्ट ईयर की बात करो, बढ़िया फॉर्म चल रहा है तो रखो यार टीम में। हार्दिक पांड्या की बात करें उनतीस का एवरेज, रिसेंट फॉर्म ठीक है, रिसेंट फॉर्म क्रिटिसाइज ज़्यादा हो रहा है, बाकी ठीक किया यार, उतने पॉइंट्स तो फैंटेसी के अकॉर्डिंग तो हमें दिलाई दिए, बाकी टीम को नहीं जिता पाए वो दूसरी बात है, लेकिन हमारे काम के फिर से रहेंगे। दो के ओवर्स के आसपास बॉलिंग करेंगे, दो से तीन कर सकते हैं, अगर स्पिनर्स को थोड़ा ज़्यादा हेल्प रही तो फिर नबी को ज़्यादा ओवर्स मिल जाते हैं, अदरवाइज नबी के जो बचे हुए ओवर्स रहते हैं वो दो से तीन ओवर्स के आसपास हार्दिक पांड्या करते हैं। तो मेरे पास है कैप्टन वाइस कैप्टन की एकदम डिफरेंट चॉइस रहेंगे। फर्स्ट बैट आ रही है तो वाइस कैप्टन आप रख सकते हो। लास्ट मैच में चेजिंग के अंदर भी हमने कैप्टन किया था। नेहल वधेरा के साथ मैं जा नहीं रहा हूँ, टिम डेविड ग्रैंड लीग में ट्राई करना उतनी बेहतर चॉइस नहीं है। नबी के साथ भी मैं नहीं जा पा रहा हूँ, पीयूष चावला के साथ भी मैं नहीं जा रहा हूँ। इनके ओवर्स कभी भी कट हो सकते हैं, अगर एक दो ओवर शुरुआत में अच्छे डाले तो ही पूरे ओवर्स मिलते हैं, अदरवाइज शुरू के दो ओवर में अगर बीस पच्चीस रन खा लिए तो फिर ओवर्स ही नहीं मिलते हैं। ल्यूक वुड नहीं रख रहा हूँ टीम के अंदर, यहाँ की पिचेस पर उतना बेहतर कर नहीं पा रहे हैं। बुमराह हमारे पास रहेंगे, इनफैक्ट ग्रैंड लीग में बुमराह को कैप्टन वाइस कैप्टन भी रख लेना। तुषारा की बात करें तो लास्ट मैच में फिर से ठुकाई हुई है, आज के मैच में थोड़ा सा बेहतर पिच इनको मिल रही है तो हो सकता है विकेट्स ले जाएं और डेथ में ओवर्स मिलते हैं भाई। लास्ट मैच में भी डेथ में ओवर्स मिले थे तो चांसेस हैं एक आध दो विकेट हो सकते हो सकते हैं, ठीक है। बाकी आकाश मधवाल यार बढ़िया किया था बंदे ने, लेकिन अब टीम में जगह नहीं बन पा रही है। मेरे अकॉर्डिंग तो तुषारा अब जब उतना अच्छा नहीं कर रहे हैं या ल्यूक वुड, तो किसी एक ओवरसीज़ बॉलर की जगह आप आकाश मधवाल के साथ फिर से जा सकते हैं। और लास्ट ईयर भी सेम टीम के अगेंस्ट पाँच विकेट निकाले हुए थे, तो हो सकता है आज के मैच में वापसी करें। कोटजी अगर फिट हो रहे हैं आज के मैच में तो ऑब्वियसली बात है फिर कोटजी के साथ तो टीम डेफिनेटली जाना चाहेगी, तो कोटजी फिर हमारे पास रहेंगे। चलिए सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो के एल राहुल, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव तीन चॉइसेस है, जिसमें से के एल या राहुल और सूर्य कुमार यादव के साथ आप जा सकते हो। डिफरेंट अगर आपको करना है तो हार्दिक पांड्या, बुमराह और निकोलस पूरन को आप डिफरेंट के तौर पर कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। आप फिक्स प्लेयर्स देखें तो विकेट कीपिंग सेक्शन से राहुल और ईशान किशन मैक्सिमम टीम में आपको रखना है। सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा, मार्कस स्टोइनिस, हार्दिक पांड्या और यहाँ से जसप्रीत बुमराह, ये जो छः से सात प्लेयर्स दिख रहे हैं ये आप मैक्सिमम टीम के अंदर ट्राई करें। अब डिफरेंट किन प्लेयर्स को हमें ट्राई करना चाहिए तो डिफरेंट के तौर पर क्विंटन डिकॉक एक्स टीम के अगेंस्ट, मुंबई के अगेंस्ट अच्छा करते हैं। सामने बुमराह जरूर है लेकिन पिछले दो तीन मैचेस खराब भी रह चुके हैं, ये भी याद रखना। और जब भी कोई प्लेयर लगातार खराब कर रहा हो तो कहीं ना कहीं अच्छा करने के चांसेस हैं। मोहसिन खान फर्स्ट बॉल के अंदर, हार्दिक पांड्या, कृणाल पांड्या और एन तुषारा, पांच प्लेयर्स हैं। अब हम बिग फ्लॉप प्लेयर के बारे में बात करें, कौन सा प्लेयर जो लास्ट मैच में बहुत अच्छा किया है, आज थोड़े फेल होने के चांसेस रहेंगे। पहला नाम है दीपक हुड्डा, लास्ट मैच में पचास मार के आ रहे हैं। फर्स्ट बैट आ रही है, फिर से ठीक कर सकते हैं, पीछे बैटिंग है तो प्रेशर में उतना बेहतर नहीं कर पाते हैं, वहाँ विकेट दे सकते हैं। इसके अलावा यश ठाकुर फर्स्ट बॉल में तो फिर से एक आध दो विकेट ले जा सकते हैं, पीछे बॉलिंग में इनके चांसेस भी थोड़े से कम बनेंगे। तो ये जो दो प्लेयर्स हैं ये कंडीशन के अकॉर्डिंग आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। अब हम स्मॉल लीग की टीम देखेंगे, उसके पहले वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए दोस्तों अब हम टीम के बारे में डिस्कशन करेंगे। उसके पहले अगर आप टेलीग्राम पे नहीं आए तो टेलीग्राम पे आ जाना। फाइनल जो टीम है अपडेट के साथ वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करूँगा। और यार बढ़िया विनिंग्स हो रही है, बाकी वीडियो थोड़ा पहले रिकॉर्ड हो रहा है। लास्ट मैच जो था उस मैच में हमने बढ़िया विनिंग्स की थी, लखनऊ का ही वो मैच था आरआर के साथ, और उस मैच में कैप्टन राहुल को किया था, वाइस कैप्टन बटलर को किया था, दीपक हुड्डा और आयुष बडोनी भी हमारी टीम के अंदर थे। तो लगातार काफ़ी बढ़िया रिजल्ट हमारा रह रहा है आईपीएल के अंदर। तो अगर आप भी जोड़ना चाहते हैं भाई, अच्छी विनिंग्स करना चाहते हैं तो टेलीग्राम से जरूर ज्वाइन हो जाना। बाकी स्मॉल लीग में मेरा इन्वेस्टमेंट Bat ball11 के अंदर होता है टेन प्लस वन के लिए, और सेवन प्लस फोर खेलते हैं हम कुबेरा के अंदर। तो अगर आप टेन प्लस वन में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कम कॉम्पिटिशन के अंदर बढ़िया विनिंग्स करना चाहते हैं तो Bat ball11 को डाउनलोड कर सकते हो। उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दे दिया है। लिंक से डाउनलोड करोगे तो हर आईपीएल के मैच में आपको पच्चीस हज़ार का फ्री गिव अवे देखने को मिलता है, वो गिव अवे का पार्ट आप बन सकते हो, ठीक है। तो Bat ball11 डाउनलोड कर लो। इसके अलावा सेवन प्लस फोर बहुत कम ऐप्स में आपको देखने को मिलेगा सेवन प्लस फोर। अब अगर आप उसमें ज़्यादा बेहतर टीम बना पा रहे हैं तो सेवन प्लस फोर की टीम जो कुबेरा की है वो भी मैं आपको टेलीग्राम पे दे देता हूँ, तो कुबेरा भी डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। चलिए टीम बता देता हूँ किस तरीके की टीम फिलहाल मैंने बनाई हुई है। तो बैट बॉल में फिलहाल कुछ इस तरीके की टीम बनाई है। फाइनल जो अपडेट के साथ टीम रहेगी इस ऐप की वो भी मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। चलिए अब हम शुरुआत कर लेते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन के साथ। तो विकेट कीपिंग में मेरे पास राहुल है, पूरन है, क्विंटन डिकॉक और ईशान किशन है, चारों के साथ मैं जा रहा हूँ। काफ़ी लोग अब डिकॉक को ड्रॉप करना चालू कर चुके हैं, बाकी मुंबई यार सामने, और मुंबई इनकी एक्स टीम है और पिछले दो मैचेस भी ख़राब रहे हैं, तो कहीं ना कहीं चांसेस बन रहे हैं कि क्विंटन डिकॉक थोड़ा बेहतर कर जाएं, बीस तीस चालीस वाली पारी हो सकती है। तो मैं तो जा रहा हूँ उनके साथ, बाकी आपको अगर रिस्क लेना है तो चेजिंग के अंदर ड्रॉप करके चल सकते हो। राहुल, पूरन, ईशान किशन तीनों के साथ तो मैक्सिमम लोग मिलेंगे और इनको ट्राई भी करना चाहिए। बाकी बैटिंग सेक्शन से सूर्या हमारे पास हैं, रोहित शर्मा, तिलक वर्मा, तीनों के साथ मैं जा रहा हूँ। और क्या कोई बेहतर चॉइस है? और यार दीपक हुड्डा ग्रैंड लीग में ट्राई करो क्योंकि रिसेंटली उतना अच्छा किया नहीं है। टिम डेविड के पास मौका हल्का कम रहता है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना है।
नेहल वधेरा भाई इनको यार कभी भी टीम ऊपर मौका दे देती है। लास्ट मैच भी आप देखो सही टाइम पे बैटिंग आई थी, अनफॉर्चुनेटली आउट हुए। तो नेहल वधेरा को जरूर डिफरेंट के तौर पे अगर स्मॉल लीग में नहीं रख पा रहे हो तो ग्रैंड लीग में जरूर रखना, अच्छा प्लेयर है। पहले ही मैच में आते से इन्होंने फिफ्टी लगाई थी और लास्ट मैच थोड़ा ख़राब रहा है, तो आज के मैच में थोड़ा बेहतर करके आपको दे सकते हैं, ठीक है। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन से हमारे पास मार्कस स्टोइनिस हैं और हार्दिक पांड्या हैं, दोनों प्लेयर्स हैं। इसके अलावा यार मेरा पूरा मन है कि मैं कृणाल पांड्या को भी ट्राई करूं, मुंबई के सामने भी खेल रहे हैं और लखनऊ की पिचेस पे बढ़िया रिकॉर्ड है। लास्ट ईयर भी विकेट्स निकाले हुए थे, थोड़े बहुत रन्स भी किए थे। लास्ट मैच में भी अच्छी बैटिंग कर रहे थे, नॉट आउट रह गए थे, मतलब पंद्रह के आसपास उन्होंने कुछ रन्स किए थे। तो जिन लोगों ने एक्स्ट्रा बॉलर रखा था लखनऊ का, उससे बेहतर तो फिर कृणाल पांड्या ने ही आपको पॉइंट्स निकाल के दिए थे। तो कृणाल को रखना है तो रख सकते हो। फर्स्ट बॉल में थोड़ी ज़्यादा बेहतर चॉइस होंगे क्योंकि वहाँ पे चांसेस हैं कि तीन से चार ओवर्स, चार ओवर्स लास्ट मैच में भी मिले हैं, तो कुछ विकेट्स ले जाएँ। बॉलिंग सेक्शन से मेरे पास बुमराह है और कोटजी अगर खेलते हैं तो फिर कोटजी मेरे पास रहेंगे और मैं फिर एम खान को मैंने रखा है। लास्ट मैच में पिटाई जरूर हुई है, फर्स्ट बॉल आ रही है तो फिर मैं एम खान के साथ जा रहा हूँ। अगर फर्स्ट बॉल नहीं है तो जैसे मैंने आपको बताया कृणाल पांड्या को रख लो आप, या तो एक्स्ट्रा बैट्समैन फिर आप लखनऊ का बढ़ा सकते हैं, या यहाँ से तुषारा मुंबई की फर्स्ट बॉल है तो इनके साथ जाया जा सकता है। कोटजी आ जाएंगे तो ज़्यादा सोचने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, फिर कोटजी हम दोनों कंडीशन में रख सकते हैं क्योंकि फर्स्ट बॉल में भी विकेट ले जाते हैं, सेकंड में भी ले जाते हैं। कैप्टन मैं कर रहा हूँ राहुल को और वाइस कैप्टन मैं जा रहा हूँ फिर से हार्दिक पांड्या के साथ। लास्ट मैच में भी कैप्टन किया था, बढ़िया इन्होंने किया था, बैटिंग से बाकी प्लेयर से तो ज़्यादा ही पॉइंट्स दे दिए। आज के मैच में उम्मीद कर रहा हूँ थोड़ी बहुत बैटिंग करके दे सकते हैं और दो ओवर्स हैं, एक आध विकेट जरूर लेके देंगे और चांसेस है कि अगर थोड़ा बहुत भी पेसर्स को ज़्यादा सपोर्ट रहा तो पूरे चार ओवर्स भी करेंगे। तो वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस है और डिफरेंट चॉइसेस मैंने आपको बताई दी हैं लास्ट स्लाइड के अंदर। तो फिलहाल कुछ इस तरीके की टीम है। फाइनल जो टीम रहेगी अपडेट के साथ वो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करूंगा, ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है। वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.